तो दोस्तों आज है ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर 2023, बात करेंगे इस Video पे रेलवे सेक्टर का दिग्गज कंपनी IRFC की शेयर के बारे में, जहां पे आज शेयर क्लोजिंग दिया 76.95 रुपीस पे ऑलमोस्ट 1.12% तेजी के साथ। बट बीच में दोस्तों ये जो शेयर है ऑलमोस्ट 78 का जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल वो भी ब्रेक करके ऊपर पहुंच गया था। इवन अपना इंट्राडे हाई भी टच किया आज की डेट पे 78.20 रुपीस पे और क्लोजिंग दिया जस्ट नीचे आके because of market. Market भी आज काफ़ी फ्लैट था और क्लोजिंग के लगभग एक डेढ़ घंटे पहले मार्केट में भी थोड़ा बहुत हमें कमजोरी देखने को मिला था। तो बात करेंगे इस Video पे IRFC से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो कि आपके साथ मैं शेयर करूंगा इसी Video में। साथ में आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है, क्या आपको इमीडिएटली बाई करना चाहिए या बाद में वेट एंड वॉच करके बाई करना चाहिए, आइए एक एक करके देख लेते हैं। बट सबसे पहले आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ Video को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको इसके लगभग 2 से 3 दिन पहले अपडेट दे दिया था कि IRFC बहुत ही जल्द फंड रेस करेगा वाया बॉन्ड। फाइनली दोस्तों वो न्यूज़ आ चुका है। सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए, ये न्यूज़ का अपडेट आया आज शाम पे, यानी जब बाजार क्लोज हो गया था छः बज के चौदह मिनट का लेटेस्ट अपडेट है। IRFC likely to raise around 3000 crore via issuance of bond. तो दोस्तों बहुत ही जल्द IRFC एक बॉन्ड के थ्रू फंड रेज कर सकता है। मैं आपको थोड़ा आर्टिकल्स अच्छे से पढ़ के सुनाता हूं और उसके साथ साथ दोस्तों इसके ऊपर रेटिंग भी आया, टारगेट प्राइस भी आया, बहुत सारे अपडेट्स है, देखते जाइए। ये देखिए, इंडियन रेलवेज फाइनेंस कॉर्पोरेशन यानी short form IRFC is planning to raise 3000 crore including 2500 crore green shoe. According to media report the bonds will mature in 3 years. तो ये बेसिकली शॉर्ट टर्म बॉन्ड है, मतलब 3 साल का मैच्योरिटी हो जाएगा ये बॉन्ड, और ऑन 11 नवंबर 2026। अब जैसे कि आपको मालूम है ये एक एनबीएफसी कंपनी है, ठीक है, सरकारी कंपनी जरूर है बट एनबीएफसी कंपनी है। तो यहाँ पे बॉन्ड, अ, जो कि यहाँ पे इशू किया है और ये बॉन्ड का दोस्तों बीडिंग जो है वो कल होगा 1 घंटे के लिए। मैं आपको एक बार थोड़ा पढ़ के भी सुनाता हूँ। ये देखिए, the bidding of the bond is scheduled, uh, for 22 November, यानी कल दोस्तों बुधवार के दिन ये बॉन्ड का बीडिंग होगा, मतलब कौन ये बॉन्ड खरीदेगा। Occurring from 10 A M to 11 A M. तो कल सुबह दोस्तों 11 बजे से 1 बजे के भीतर दोस्तों यहाँ पे बीडिंग होगा। बहुत सारे कंपनी यहाँ पे फंड या मतलब ये बॉन्ड को खरीद सकते हैं on the electronic bidding platform, ठीक है, of the National Stock Exchange of India. तो एनएससी की जो, अ, यहाँ पे मतलब डिजिटल प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर ही दोस्तों ये बीडिंग प्रोसेस कंप्लीट होगा। बाकी बात करें देखिए बहुत सारे जो रेटिंग एजेंसी कंपनी है इंडियन, जैसे कि क्रिजिल हो गया एक लिस्टेड कंपनी, इकरा हो गया ये भी एक लिस्टेड कंपनी है, केयर रेटिंग हो गया। तो ये तीनों जो रेटिंग एजेंसी कंपनी है इंडिया का, ये जो बॉन्ड्स कंपनी इशू की है इसके ऊपर दोस्तों रेटिंग दिया ट्रिपल ए, जो कि बहुत बढ़िया रेटिंग माना जाता है। ट्रिपल ए का दोस्तों रेटिंग मिला है इस बॉन्ड को। तो कहीं ना कहीं देखिए इस बॉन्ड का वैल्यूएशन भी काफ़ी अच्छा है। अब ये बॉन्ड क्यों इतना इंपॉर्टेंस है मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहली बात देखिए, बहुत लोगों को मालूम नहीं है कि ये बॉन्ड्स होता क्या है, इक्विटी क्या होता है। तो देखिए सबसे पहले एकदम बेसिक्स मैं आपको बोल रहा हूँ, मतलब एकदम ज़्यादा डिप्थ में नहीं, अदरवाइज Video काफ़ी लंबा हो जाएगा।
सपोज यहाँ पे कोई कंपनी है, कंपनी को दोस्तों फंड रेज करना है, अब पैसा चाहिए फंड रेज करने के लिए, तो वो दो ही तरीके से कर सकता है। एक हो गया आपकी इक्विटी शेयर बेच के, दूसरा हो गया बॉन्ड्स बेच के। हाँ, आज की डेट में देखिए बहुत सारे स्टार्टअप कंपनी है, उसके बाद अलग है, ठीक है, मैं बड़े कंपनी की बात कर रहा हूँ जो लिस्टेड कंपनी है। तो देखिए इक्विटी शेयर बेच के जब कोई कंपनी फंड रेज करता है उसका भी बहुत अलग अलग प्रोसेस है, जैसे कि क्यूआईपी हो गया, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल प्लेसमेंट हो गया, एफपीओ हो गया, ये सारी इक्विटी की प्रोसेस है, ठीक है। उसमें हमेशा क्या डिस्काउंटेड वैल्यूएशन में किया जाता है, डिस्काउंटेड वैल्यूएशन। सपोज आज की डेट पे शेयर प्राइस चल रहा है सौ रुपये और ये एफपीओ या बोल सकते हो कि क्यूआईपी लॉन्च किया, उसका जो फ्लोर यहाँ पे फ्लोर प्राइस मेंशन किया 92 पे, 93 रुपीज़ पे, तो डिस्काउंटेड वैल्यूएशन पे। तो इस वजह से हमने देखा इक्विटी शेयर के थ्रू जब कोई कंपनी फंड रेज करता है उसमें हमेशा गिरावट होता है। एट द सेम टाइम जब कोई कंपनी बॉन्ड्स के थ्रू फंड रेज करता है वो हमेशा करेंट मार्केट वैल्यूएशन पे किया जाता है, करेंट मार्केट वैल्यूएशन, ठीक है। तो जिस वजह से ये जो बॉन्ड्स के थ्रू जब कोई कंपनी फंड रेज करता है उसमें गिरावट नहीं बल्कि थोड़ा सा तेजी देखने को मिलता है। इसका प्राइम एग्जाम्पल दोस्तों कल एक मुझे अभी शेयर का याद तो नहीं आ रहा है, बट कल मैं आपको अपडेट दे दिया था एक शेयर के ऊपर कि फंड रेज का यहाँ पे प्लान हो चुका है, तो आज की डेट पे वो शेयर के अंदर तेज़ी भी देखने को मिला था, ठीक है। तो ये है प्रॉपर रीजन कि बॉन्ड्स के थ्रू जब कोई कंपनी फंड रेज करते है उसमें तेज़ी देखने को मिलता है और इक्विटी शेयर में गिरावट होता है। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट देखिए, यहाँ पे कुछ एनालिस्ट द्वारा बहुत सारे शेयर को यहाँ पे रेटिंग दिया, टारगेट दिया, शॉर्ट टर्म पर्पस, बहुत लंबा चौड़ा नहीं। ये देखिए फोर्टिस हेल्थ केयर हो गया, ओरिएंट सीमेंट हो गया, IRFC का भी नाम है। ये देखिए आज का ही अपडेट है, ये देखिए सुबह का अपडेट है आज, ठीक है, छः बजकर अठारह मिनट का अपडेट है। और ये जो मैं आपको न्यूज़ दिखाया ये फंड रेज से रिलेटेड, ये शाम का अपडेट है बाजार क्लोज होने के बाद का। तो देख लेते हैं कि क्या कुछ टारगेट दिया है ये सारी कंपनी का। जैसे कि आप देख सकते हो ओरिएंट सीमेंट में जो कि बाई का रेटिंग दिया, स्टॉप लॉस 216 का, लास्ट रेट प्राइस 233, टारगेट प्राइस दिया दो सौ साठ रुपये का, बारह percent upside. At the same time जो IRFC के अंदर दोस्तों टारगेट काफ़ी इंप्रेसिव दिया, जैसे कि आप देख ही सकते हो ये लास्ट डे की क्लोजिंग के अकॉर्डिंग 76.10 रुपीज़ पे शेयर क्लोजिंग दिया था। स्टॉप लॉस यहाँ पे मेंशन किया सिक्सटी नाइन रुपीज़ का, बिकॉज लास्ट ऑलमोस्ट सितंबर के बाद से जब शेयर हमने देखा 70 का लेवल क्रॉस किया, एक आध बार गया था नीचे, बट uh, बहुत बारी मतलब हमने देखा जाने के बावजूद भी 70 के ऊपर आके शेयर क्लोजिंग दिया, जिस वजह से इसके ऊपर एक अच्छा सपोर्ट है शेयर के लिए, ठीक है। टारगेट प्राइस दिया दोस्तों 84 से लेके 88। बाकी दोस्तों आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए यहाँ पे जो एनालिस्ट द्वारा टारगेट आया है 84 रुपीज़ से 88 रुपीज़, ये टारगेट अचीव करने में IRFC की शेयर को कितना महीने या कितने हफ्ते लग सकता है आपके अकॉर्डिंग, जो कि 16% अपसाइड टारगेट है, ज़्यादा बहुत लंबा चौड़ा टारगेट भी नहीं दिया और बहुत ही शॉर्ट टर्म का ये टारगेट दिया, ठीक है। तो मुझे लगता है कि अगर ठीक ठाक यहाँ पे मोमेंटम बन गया, या खास करके आप बोल सकते हो कि अगर शेयर 80 रुपीज़ का लेवल क्रॉस कर गया ना, ये बहुत ही जल्द एक से डेढ़ हफ्ते के अंदर भी अचीव हो सकता है। बट 80 का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत बार हमने देखा इसके ऊपर रेजिस्टेंस भी मिला। आज की डेट में देखिए कारोबार भी काफ़ी बढ़िया था, ऑब्वियसली ये सारी न्यूज़ के चलते कल के लिए बाइंग साइड में ऑर्डर भी लग चुका है और उसके साथ साथ आज की डेट में काफ़ी अच्छा डिलीवरी भी देखने को मिला। जैसे कि देखिए टोटल जो वॉल्यूम ट्रेड हुआ ऑलमोस्ट नियर अबाउट 5 करोड़ के आसपास शेयर, 5 करोड़ से थोड़ा कम, 4 करोड़ अट्ठानबे लाख, बट डिलीवरी दोस्तों काफ़ी इंप्रेसिव नंबर आया, 1 करोड़ छियालीस लाख के ऊपर शेयर, परसेंटेज ऑफ डिलीवरी भी काफ़ी बढ़िया 29.31% के आसपास। तो चलिए ये दोस्तों हो गया अपडेट्स। अब चलिए मैं आपको सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न के ऊपर लेके चलता हूँ, वहाँ पे जाके हम इस टॉपिक को और डिटेल में समझेंगे।
या IRFC की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न शुरुआत करेंगे एनालिसिस। बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इंफॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना, साथ में प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। और एक छोटा सा मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी को कि देखिए ऑलरेडी मैं लास्ट वीडियो पे एक आईपीओ से रिलेटेड अपडेट दे चुका हूं और दूसरा जो अपडेट दिया था केपीआईटी और बीएससी की शेयर, तो अगर आपने वो टॉपिक के ऊपर वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ ये वीडियो खत्म करने के बाद चैनल पे एक बार जरूर विजिट करें, जो वो दो वीडियो जरूर चेकआउट करना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये दोनों वीडियो, ठीक है, ऑलरेडी आ चुका है। तो जैसे कि आप देख सकते हो IRFC की शेयर की जो अभी आर एस इंडेक्स चल रहा है ऑलमोस्ट 59.30 के आसपास, यानी बहुत ही जल्द आई थिंक अगर एक आध परसेंट ऊपर पहुंच गया स्ट्रॉन्ग जोन पे एंट्री ले लेगा। और लास्ट टाइम हमने देखा था शेयर में तेज़ी हुआ था आपके सितंबर की सेकेंड या थर्ड वीक पे, अपना ऑल टाइम हाई भी टच किया था नाइन्टी टू रुपीज़ पे। उसके बाद शेयर में करेक्शन हुआ, शेयर में कंसोलिडेट किया। अब जैसे कि आपको मालूम है इसके पहले भी आपको मल्टीपल टाइम अलर्ट भी किया था कि देखिए शेयर में इन्वेस्ट करने का टाइम यही बढ़िया है, सेवेंटी सेवेंटी टू रुपीज़ पे शेयर काफ़ी बार आया था, सपोर्ट मिला, बार बार बाउंस बैक देखने को मिला, तो एक बढ़िया लेवल था इन्वेस्ट करने के लिए। बट अभी भी देखिए मैं बोलूँगा आपके हाथ में मौका है। बहुत लोग ये सोच के इन्वेस्ट नहीं करें कि काश इसमें ओ एफ एस आ जाए तो उस केस में हम फंस जाएंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला आई थिंक, क्योंकि जब देखिए ज़्यादातर टाइम केस में क्या होता है कि शेयर प्राइस जब अपने पीक में रहता है तब भी ओ एफ एस आता है। जैसे कि एकदम प्राइम एग्जांपल आप एस जे वी एन को भी देख सकते हो, एस जे वी एन का शेयर जो कि हाल ही में ओ एफ एस आया था, हुडको को देख सकते हो, जब शेयर एकदम पीक में चल रहा था तभी ओ एफ एस आया। तो इंपॉर्टेंट कुछ लेवल्स है, जैसे कि लोअर साइड में अभी देखिए सपोर्ट, सपोर्ट लेवल धीरे धीरे शिफ्ट हो रहा है ऊपर की तरफ, जैसे कि इमीडिएट जो आज की डेट में क्लोजिंग हुआ उसके अकॉर्डिंग सपोर्ट लेवल 75 के आसपास है, but at the same time ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस भी है। रेजिस्टेंस कहाँ पे मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। देखिए आज तो फिलहाल अगर हम बोलिंजर बैंड की बात करें तो आप देख ही सकते हो यहाँ पे थोड़ा बहुत ऊपर पहुंच गया था 78 के आसपास, आज अपना इंटरडे हाई भी टच किया, तो लगभग 78 से लेके 80 के आसपास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो मैं आपको बोलूँगा आपके अंदर अगर पेशेंस है तो आप चाहे तो मीडियम टर्म के लिए भी इसके साथ जा सकते हो। ऑब्वियसली शेयर में एक अच्छा बाउंस करने का चांस है, क्योंकि ऑलरेडी हमने देखा आरवीएनएल के अंदर बाउंस हो चुका है, इरकॉन के अंदर भी एक अच्छा मूव हो चुका है, ठीक है। तो आई थिंक कि IRFC के अंदर बहुत जल्दी एक अच्छा ऊपर की तरफ मूव हो सकता है, बट 85 का लेवल अगर ब्रेक कर लिया उस केस में बाई मत करना, क्योंकि उस केस में ओ एफ एस आने का काफ़ी खतरा बन जाएगा। बाकी दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।